हमारी सेना पर ये कायरता पूर्ण हमला अत्यंत निन्निय है चिंता की बात ये है कि एक महीने के अंदर पांचवा आतंक की हमला ये हुआ है आपने देखा किस रूप से कठुआ के अंदर ये जो हमला हुआ है बिल्कुल इसी रूप से आपको याद होगा दिसंबर 2023 में रजोरी में भी हमारे चार शहीद हुए थे वहाँ भी ऐसा हमला हुआ था आपको याद होगा फुलगाम में एक दो दिन पहले एंकाउंटर भी हुआ जहांके छे आतंकियों के साथ-साथ दो हमारे सहीद भी हुए और आपने आपको याद होगा 26 जून को भी इसी तरीके से डोड़ा के अंदर एंकाउंटर की एक घटना सामने आई और जून 9 जून को जब धान मतीजी की सपत यहन समार हो था जिस दिन उस दिन भी आपको याद होगा कि एक हमारी वैश्णो देवी जाते हुए एक बस के उपर एक इसी प्रकार से दुसास पूर्ण हमला किया गया तो यह लगातार हो रहे हमलों पर भारतिय राश्टे कॉंग्रेस कंबीर चिंता वेक करती है अवाज हम गंबीर चिंता वेक्ट करते हैं और हम चिंता के साथ साथ हमारे मानना है कि जिस गंबीरता से सरकार को लेना चाहिए उस गंबीरता सरकार नहीं ले रही तो एक जिम्मेदार विपक्ष के नाते हम सरकार का ध्यान इस ओर खिजना चाहते हैं आगरे करना चाहते हैं इसको सरकार पूर्णत है गंबीरता से ले और सभी देशवासी और एक जिम्मेदार विपक्ष के रूप से भारतिय राश्टिक कॉंग्रेस के रूप में हम भी हर तरीके से सरकार जो कदम उठाएगी देश की सुरक्षा के मद्बे नजर उस हर कदम का सहयोग करने के लिए हम तक पर है सभी देशवासीयों की एक भावना है कि जिस यह जो आतंकी जो हैं इनको नी की भाषा में जवाब भी दिया जाए और हम अपनी और से पुरा सहयोग भी देने को तक पर है